तो बच्चो आप सबने 9 और 10 में पाइथागूरस थीरम के बारे में पढ़ा होगा पाइथागूरस थीरम एसेंचली एक राइट आइंगल ट्राइंगल के लिए होता है और वो यह कहता है कि अगर हाइपरटुनीज की लेंग्ष C है और right angle triangle के बाकी दो sides की length A और B है, तो A square plus B square C square के हमेशा बराबर होता है, इसका proof भी आपने पढ़ा होगा. Now, हम लोग practice से कुछ-कुछ Pythagorean triplets जानते हैं, Pythagorean triplets क्या होते हैं? ऐसे कोई भी तीन number A, B और C, जो इस relation को satisfy करते हैं, उनको हम Pythagorean triplets बुलाते हैं. इन में से कुछ-कुछ examples आप पहले से ही जानते हैं. For instance, all of us know that 3, 4, 5. 3 square plus 4 square, 5 square होता है. ये काफी commonly known Pythagorean triplet है. हम ये भी जानते हैं, for instance, that 6, 8, 10. ये भी Pythagorean triplet होता है. For instance, one more, एक और जो अच्छे से लोगों को पता नहीं होता है, वो है 5, 12, और 13. आप करके देख सकता है, 5 square plus 12 square, वो 13 square के बराबर होता है. अब ये Pythagorean triplets को, अगर हमको कोई भी नया Pythagorean triplet generate करना है, ये कैसे करें? इसका मैं आपको एक बहुत ही cool trick सिखाने वाला हूँ आज. So, the trick is, A, B और C. मुझे ऐसे 3 number निकालने हैं, जो इस relation को satisfy करें. तो we will take any two numbers, M and N. कोई भी दो integer ले ले लेना सबसे पहले. अब A, जो है, A को रखना है, M square minus M square. यहाँ पर मान के चलते हैं हमकी M greater than N है. A को ले लेना M square minus N square, B को ले लेना 2 MN, और C को ले लेना M square plus N square. और आप guarantee देता हूँ मैं आपको, कि A square plus B square C square के बराबर होगा, और ये Pythagorean triplet होगा. Let's take an example. Let me for instance take, M is 3, N is 5. तो मैं सबसे पहले A को क्या लूँगा? A को लूँगा 5 square minus 3 square. 5 square minus 3 square कितना हो जाएगा? 4 square हो जाएगा. So A हो जाएगा 16. B क्या हो जाएगा? 2 into 5 into 3. वो हो जाएगा 30. क्योंकि 2 5s are 10, 10 3s are 30. तो C क्या हो जाएगा? 5 square plus 3 square. This is 25 plus 9, 34. और आपके पास अगर calculator है तो आप चेक कर सकते हैं. 16 square plus 30 square, 34 square के बराबर होगा. इसका मतलब 16, 30 और 34 एक right angle triangle का हिस्सा होगे. So I hope you found this trick very useful to determine Pythagorean triplets. मैं ऐसी आपको बहुत सारे tricks बताते रहूंगा. Stay tuned to our channel to know more such awesome tricks in the field of mathematics. अगर आपने अभी तक हमारे आप को डाउनलोड नहीं किया है, डिस्क्रिप्शन में देगए लिंक से आज ही हमारे आप को डाउनलोड करें. और जिन्होंने हमारे आप को डाउनलोड कर लिया है, Google Play Store पर जाकर हमारे आप को रिव्यूँ ज़रूर करें.